हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बैंगन और आलू का बहुत ही स्वादिष्ट भरता जो आप सबको बहुत पसंद आएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो हमने एक कुकर में एक गिलास पानी लिया है, तीन बैंगन और पाँच आलू डाल लिए हैं। अब इसका ढक्कन कर देंगे बंद हम और चढ़ा देंगे गैस पे पकने के लिए इसे। तो दो सीटी में हम इसे बॉयल कर लेंगे। और ये देखिए अच्छे से हमारा बॉयल हो गया। अब इसे हम चेक कर लेते हैं कि ठीक से बॉयल हो गया कि नहीं। हाँ, ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये बॉयल हो गया। अब इसके छिलके को निकाल कर बैंगन को देख लेंगे कि इसमें कीड़े वगैरह तो नहीं है। नहीं है कीड़े, परफेक्ट है हमारा बैंगन। ऐसे ही हम आलू को भी छील लेंगे और सारे बैंगन को भी हम छील कर चेक कर लेंगे। अब सबको हम मैश कर लेंगे अच्छे से। अब गैस पे कढ़ाई रख देंगे, उसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे और एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच के लगभग मेथी दाना और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ कटी हुई और तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। इसे अच्छे से हम दो मिनट चला लेंगे। फिर इसके बाद एक कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ टमाटर डाल के अच्छे से चला लेंगे। इसके बाद डाल देंगे हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर आधी चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच। अब इन सबको हम दो मिनट तक चला लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब डाल देंगे मैश किया हुआ आलू और बैंगन। अब इन्हें डालकर हम अच्छे से चला लेंगे। इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें हम नमक स्वाद के अनुसार और फिर इसे हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। इसके बाद डाल देंगे धनिया की पत्ती। चार से पाँच मिनट में हमारा बैंगन का और आलू का भरता बनकर रेडी हो जाता है। बहुत ही यम्मी लगता है। इसके आगे आप चाट भी भूल जाएँगे खाना। ये देखिए रेडी हो गया, भून के तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी सा बैंगन और आलू का भरता। अब इसे हम सर्व करेंगे एक प्लेट में। थोड़ा सा ऊपर से हमने कटी हुई मिर्च और थोड़ी सी धनिया डाल दिया है, जिससे बहुत ही लाजवाब लग रहा था और टेस्ट तो इसका गजब लगता है। तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब भी कर दो और जल्दी से बनाकर ट्राई भी कर लो, बहुत ही यम्मी बनता है। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही लाजवाब। आप इसे रोटी के साथ खाइए या फिर पराठों के साथ, बहुत ही यम्मी लगता है। और हमारे यहाँ तो रोटियों के साथ इसे खाया जाता है, इतना टेस्टी लगता है कि हम क्या ही बताएँ आपको। तो आप भी बनाइए और खाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye, take care.